हेलो दोस्तों, मैं हूं ऋषिकेश और आप देख रहे हैं Sports Kop. और आज इस video में मैं आपसे बात करने वाला हूं वुमेन्स Big Bash लीग के मुकाबले की, जो कि खेला जाएगा Melbourne Stars versus Sydney Sixers के बीच में मेलबर्न के जंक्शन ओवल स्टेडियम के अंदर 8 नवंबर को सुबह के साढ़े पांच बजे से। और इस मुकाबले का लाइव टेलीकास्ट होने वाला है स्टार Sports नेटवर्क और हॉटस्टार पर। अगर मैं आपसे बात करता हूं पिच रिपोर्ट के बारे में तो काफी डिसेंट सा मैदान है बल्लेबाजी करने के लिए, लेकिन फिर भी सुबह का मुकाबला है तो जो भी टीम टॉस जीतेगी पहले गेंदबाजी करना चाहेगी इस मुकाबले में। सबसे पहले मैं आपसे बात करता हूं मेलबर्न स्टार्स के बारे में, जिन्होंने अपने तीन में से दो मुकाबले जीते हैं और मानना पड़ेगा मेलबर्न स्टार्स के पास एक बहुत ही कमाल की टीम है और इस टीम की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है इस टीम के तीन बड़े ऑलराउंडर्स। सबसे पहले आती है एनाबेल सदरलैंड। भाई एनाबेल की मैं जितनी तारीफ करूं उतनी कम है, कमाल की बल्लेबाजी करती है, टॉप ऑर्डर की बल्लेबाजी, साथ ही में उनकी तेज गेंदबाजी भी टीम के काम आने वाली है। दूसरी आती है मैरिजन कैप, हम सबको उनके बारे में पता है, साउथ अफ्रीका से आती है, एक लेजेंडरी टी ट्वेंटी प्लेयर हैं, उनकी तेज गेंदबाजी भी कमाल है, बल्लेबाजी भी शानदार करती हैं। और तीसरी आती है इंडिया की दीप्ति शर्मा, एक बहुत ही कमाल की स्पिनर है, विकेट्स निकालती है, साथ ही में उनकी बैटिंग भी काफी डिसेंट है। तो ये तीन जो ऑलराउंडर्स है ना, सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है मेलबर्न स्टार्स की। इन तीनों के अलावा दो कमाल की बल्लेबाज भी हैं। पहली आती है मैग लेनिंग, जिनको दुनिया भर का एक्सपीरियंस है टी ट्वेंटी Cricket खेलने का, ऑस्ट्रेलिया की फॉर्मर कैप्टन रह चुकी हैं, साथ ही में इंडिया की यास्तिका भाटिया भी है इस टीम में। तो ये जो टॉप पांच है ना मेलबर्न स्टार्स की, इनमें से तीन आपको गेंदबाजी भी कर लेंगी और दो कमाल की बल्लेबाज भी है इस टीम के अंदर। गेंदबाजी में इस टीम के पास किम गार्थ का ऑप्शन है, सोफी डे का ऑप्शन है, टेस फ्लिंटॉफ का ऑप्शन है। तो तीन आपकी ऑलराउंडर्स तो गेंदबाजी करती करती, उन तीनों के अलावा तीन कमाल की गेंदबाज भी है इस टीम के अंदर। तो ऑलराउंडर्स भी अच्छे हैं, बल्लेबाज भी अच्छे हैं, गेंदबाज भी अच्छी है। तो भाई मेलबर्न स्टार्स के पास एक बहुत ही कमाल की टीम है और ये लोग इस मुकाबले के अंदर भी जीतना चाहेंगे। अब मैं आपसे बात करता हूं सिडनी सिक्सर्स के बारे में, जिनको दो मुकाबले हारने के बाद पिछले मुकाबले के अंदर जीत मिली। अब देखो सिंपल सी बात है, सिडनी सिक्सर्स ओवरऑल एक अच्छी टीम बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन इस टीम में कुछ बहुत ही कमाल के प्लेयर है। ये टीम पिछला मुकाबला क्यों जीती? क्योंकि एलिस पेरी ने अकेले दम पे टीम को जितवा दिया। क्या कमाल की पारी खेली एलिस पेरी ने पिछले मुकाबले के अंदर, कमाल की बैटिंग करी, बॉलिंग भी अच्छी करती है एलिस पेरी, तो एलिस पेरी ने जितवा दिया। उनके अलावा कौन कौन अच्छे प्लेयर हैं? एलिसा हीली है बल्लेबाजी के अंदर, और एक एशले गार्डनर इनकी ऑलराउंडर, और एक सोफी एक्लिस्टन है गेंदबाजी के अंदर। इन चार प्लेयर्स के अलावा कोई बड़ा प्लेयर नहीं है सिडनी सिक्सर्स के अंदर। तो ये बात आप मान के चलो, आपको लग रहा होगा सिडनी जीतती है फिर भी ऐसी बातें करता है ऋषिकेश, तो भाई ऋषिकेश ऐसा इसलिए कह रहा है क्योंकि सच बता रहा हूं सिडनी की टीम में उतना दम बिल्कुल भी नहीं है। ये टीम अपनी दो तीन प्लेयर्स के दम पे जीतती है। अगर ये इंडिविजुअली उतना अच्छा खेल जाएंगे यार तो मैं कुछ नहीं कर सकता इस टीम के बारे में, लेकिन इस टीम में उतना दम बिल्कुल भी नहीं है। बैटिंग में एलिसा हीली है, एशले गार्डनर ऑलराउंडर है इस टीम की, बैटिंग बॉलिंग दोनों अच्छा करेगी, और गेंदबाजी में एक आपके पास सोफी एक्लिस्टन है। उसके अलावा इस टीम में उतनी ताकत बिल्कुल भी नहीं है। तो भले ये टीम पिछला मुकाबला जीत गई हो, पर ओवरऑल सिडनी उतनी स्ट्रांग टीम बिल्कुल भी नहीं है। आप मुझे कमेंट करके बताओ कि इस मुकाबले में कौन सी टीम को जीत मिलेगी और इस मुकाबले की फैंटेसी टीम आने वाली है एक स्क्रीन के ऊपर।
तो मेरी पिक होने वाली है इस मुकाबले के अंदर मेलबर्न स्टार्स। मुझे लगता है मेलबर्न स्टार्स के पास एक बहुत ही शानदार टीम है और उन्हीं को एडवांटेज रहेगा इस मुकाबले में। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, लगी तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को इस तरह वीडियोस देखने के लिए। मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो के अंदर और याद रखिएगा, Sports नहीं तो कुछ नहीं।